Welcome dear friend, this is Ek और आज की वीडियो का टॉपिक रहेगा On The Face Of It by Susan Hill, जो 12th CBSE बोर्ड का एक चैप्टर है और काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी मोटिवेटिंग चैप्टर है। इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि ये चैनल आपको देता है फ्री ऑफ कॉस्ट बढ़िया क्वालिटी का कंटेंट। अपनी तरफ से तो मैं कोशिश करता हूँ, आपको पसंद आता है नहीं पसंद आता है वो तो आप ही बता सकते हैं। कमेंट ज़रूर कीजिएगा अपने जो भी आपको पसंद आता है, जो भी आपके क्वेश्चन रहते हैं, डाउट रहते हैं, उनको भी आप शेयर कीजिएगा चैनल पर। और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी यदि आप ट्वेल्थ में हैं, पूरा कोर्स आपको यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट किया गया है। इसके अलावा टेंथ का कोर्स भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। और आपका कोई रिलेटिव है जो बीए कर रहा है, बीएससी, बीकॉम या एमए, तो आपको वहाँ पर पूरा कंटेंट आपको मिल जाता है। मतलब मैंने कोशिश की है कि आपको <laughs> पूरा एक प्लेटफॉर्म दूँ जहाँ से आपकी समस्याएं सोल्व हो सकती हों। चलिए खैर शुरू करते हैं हम On The Face Of It by Susan Hill. ठीक है, सबसे पहले इस कहानी के जो मेन कैरेक्टर है उनको देख लेते हैं। तो यहाँ पे दो मेन कैरेक्टर हैं। डेरी, ये एक लड़का है, स्मॉल बॉय है, जिसका चेहरा आधा जला हुआ है, मतलब इसके साथ कुछ मिसहैपनिंग हो गई है जिसकी वजह से इसके एक साइड का जो चेहरा है वो जल गया है और इसकी वजह से इसके अंदर है विद इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, इसलिए इसके अंदर जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी कम हो गया है। अपनी लाइफ को लेकर के काफ़ी नेगेटिव है, अपनी लाइफ में बिल्कुल भी मतलब इंटरेस्टेड नहीं है एक प्रकार से, है ना। जिसकी सोशल एक्टिविटीज़ सारी रुक गई है, किसी के साथ खेलता नहीं, किसी के साथ बात नहीं करता, क्योंकि इसके साथ सब मजाक करते हैं, है ना, इसको तंज कर कसते हैं एक प्रकार से, ठीक है ना। दूसरा कैरेक्टर है लैम्ब, एन ओल्ड मैन, जो एक बूढ़ा व्यक्ति है, विद अ टीन लेग। इसके साथ प्रॉब्लम ये है कि इसकी एक पैर जो है वो किसी ब्लास्ट में, किसी हादसे में ख़त्म हो गया था, है ना, कट गया था, इसलिए इसने एक आर्टिफिशियल टीन की लेग लगा रखी है जिससे ये अपना जीवन यापन करता है। ठीक है, बच्चे इसको लेमी लैम्ब भी बोलते हैं, लेमी लैम्ब, है ना। लैम्ब का मतलब होता है लंगड़ा, लैम्ब, ठीक है। लेकिन इसका जो एटीट्यूड है लाइफ को लेकर के वो काफ़ी पॉजिटिव है। लंगड़ा है, बुजुर्ग है, फिर भी लाइफ को लेकर के पॉजिटिव सोचता है। ये बच्चा प्रॉब्लम है, आधा चेहरा जला हुआ है और अपने जीवन के शुरुआत में ही काफ़ी नेगेटिव हो गया है। ये अपने जीवन के एंड में भी नेगेटिव नहीं है। ये इस कहानी के बेहतरीन पॉइंट है जो मैं समझ पाया हूँ। ठीक है, Derry enters in the garden of Lamb. अब कहानी शुरू होती है। डेरी एक बच्चा जो है वो लैम्ब के गार्डन के अंदर घुस जाता है सीक्रेटली।
बट ही वाज कोट, लेकिन वो पकड़ा जाता है। But Mister Lamb comforts him, लेकिन मिस्टर लैम्ब जिसका वो गार्डन था, मिस्टर लैम्ब के घर में घुसा है, याद रखिएगा वहीं पे गार्डन है और वहाँ पे मिस्टर लैम्ब ने उसको पकड़ लिया है। लेकिन मिस्टर लैम्ब उसको धमकाता नहीं है, उसको कहता है कि नर्वस मत हो, टेंशन मत लो, रिलैक्स रहो, कोई दिक्कत नहीं है, दीवार कूद के आ गए हो कोई नहीं, लेकिन आगे से जब भी आओगे परमिट्स हिम, उसको परमिशन दे देता है कि गेट, गेट से ही आना, दीवार कूद के मत आना, चोट लग सकती है, सीधे आना, ठीक है। He gives him crab apples. Crab apples का मतलब होता है जंगली सेब। उसके गार्डन के अंदर सेब के पेड़ हैं और वहीं उन्हीं को चुराने के लिए वो आया है, बेसिकली बच्चा है, तो कहता है कोई बात नहीं, खा लो, ठीक है। डेरी टेल्स हिम, डेरी उसको बताता है that his face burnt due to acid. Derry उसको बताता है कि उसके चेहरे पर तेजाब गिर गया था जिसकी वजह से उसका चेहरा आधा जल गया है। Derry suffers from inferiority complex. Derry आत्महीनता बोलते हैं इसको, लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस, उससे ग्रसित है। ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, लाइफ को लेकर के उसका एटीट्यूड निगेटिव है, कुछ ढंग का उसको समझ में नहीं आता। And avoids meeting with everyone, और कोई भी आदमी जो उससे मिलना चाहता है उससे मिलने से वो मना कर देता है कि मुझे किसी में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। पीपल फियर्स फ्रॉम हिम, लोग जो उसके आसपास के हैं उससे डरते हैं क्योंकि उसका चेहरा अजीब दिखता है। एंड अब्यूज हिम, और उसको उसके लिए उल्टे सीधे कमेंट करते हैं। People make fun of him, लोग उसकी मजाक भी उड़ाते हैं। Women call him a terrible, यहाँ पे कॉल कॉल है, ठीक है, कॉल हिम टेरिबल, टेरिबल का मतलब होता है डरावना। आसपास के जो औरतें होती हैं उसको कहती है कि ये तो बड़ा भयानक है, डरावना है, है ना। इसी वजह से आप देख रहे हैं लोगों के बिहेवियर की वजह से उसने घर से बाहर निकलना ही बंद कर दिया। एक कमरे में रहता है और वहीं पर बस, है ना, बस वो आगे वो सेब वगैरह लेने के लिए आया था, उस दिन भी पकड़ा गया, है ना। It is only his mother, ये जो लाइन है ना, ये मेरे लिए लाइफ का सबसे मतलब बेहतरीन स्टेटमेंट है। क्या ज़बरदस्त स्टेटमेंट है, इसको आप गौर से समझना, very interesting. It is only his mother, ये इस पूरी दुनिया में, इस पूरे वर्ल्ड में, यूनिवर्स में कह सकता हूँ मैं, सिर्फ उसकी माँ है इकलौती, who kisses him both sides of his face, उसके चेहरे के दोनों तरफ इकलौती उसकी माँ है जो उसको प्रेम करती है, किस करती है। अदरवाइज इस पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में सिर्फ उसकी मजाक उड़ाते हैं लोग। This is the best मतलब सेंटेंस और स्टेटमेंट इन द बुक कह सकता हूँ मैं, है ना। ज़बरदस्त है जी भाई साहब। उसकी केवल माता जी है जो उसके चेहरे के दोनों साइड बराबर प्रेम करती है, उसके चेहरे के भद्देपन को, अगलीनेस को इग्नोर करके वो उसको सच्चा प्रेम देती है और उसको फील नहीं होने देती कि तुम में कुछ कमी है, तुम में कुछ ऐसा है जो मिस है।
उसको प्रेम करती है वो, है ना। चलो, Mister Lamb motivates him, Mister Lamb जो है उसको मोटिवेट करते हैं to live a normal life. वो कहते हैं कि भाई तुम नॉर्मल लाइफ जियो, अपने जीवन को अपने लिए ही दुश्मन मत बनाओ। You have to lead a normal life, जीवन को नॉर्मली जियो। क्यों? He has two hands, उसके पास दो हाथ हैं, टू आईज, दो आंखें हैं, टू ईयर्स, दो कान भी हैं, टू लेग्स, दो पैर हैं, ए माइंड, एक दिमाग भी है, और मैनी डोंट हैव. और गजब की बात यह है कि इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास ये चीज़ें भी नहीं हैं। तुम्हारा केवल चेहरा जला है, और कुछ लोगों को तो हाथ कट गए, पैर कट गए, आँख से अंधे हो गए, लंगड़े हो गए, दिमाग से पागल हो गए, तो उनके कंपैरिजन में तुम बहुत अच्छे हो। तो बेसिकली उसने एक फैक्ट दे दिया, एक डाटा दे दिया, एक ऐसी बात कह दी कि जिसको समझ करके वो बच्चा अब अपनी लाइफ में पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगा कि बात तो सही कह रहे हैं, है ना। Mister Lamb says, Mister Lamb कहता है, है हेटेड इज मोर डेंजरस, यहाँ पे हेटर्ड होना चाहिए ना, hatred is more dangerous than acid, कि नफरत जो होती है ना वो तेजाब से भी ज़्यादा खतरनाक होती है, क्योंकि तेजाब से केवल चेहरा जलता है, acid burns only face not life, क्योंकि तेजाब से केवल चेहरा जलता है लेकिन नफरत से पूरी ज़िंदगी जल जाती है, नफरत से पूरी ज़िंदगी जल जाती है। और तुम्हारे अंदर नफरत पल रही है, नफरत मतलब दूसरों से नहीं, अपने से ही नफरत, तो बहुत खतरनाक स्थिति है ना, कि तुम अपनी ज़िंदगी को जला रहे हो, तुम अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर रहे हो, नष्ट कर रहे हो। तुम्हारा अपने जीवन को देखने का नज़रिया गलत है, गलत सोच रहे हो तुम, है ना। तो आप समझ रहे हो उसको पूरा ब्रेन उसने डाइवर्ट कर दिया है, चेंज कर दिया है निगेटिविटी से पॉजिटिविटी में। Now Derry goes to his home, अब डेरी जो है अपने घर चला जाता है, प्रॉमिसिंग हिम टू रिटर्न, और कहता है कि वो कल जरूर आएगा, बेफिक्र रहना, है ना। लेकिन मिस्टर लैम्ब कहते हैं पीपल डोंट कम बैक। उनका ज़्यादा टाइम स्टेटमेंट होता है कि भाई लोग वापस कभी लौट के नहीं आते, जो चले जाते हैं वो चले जाते हैं, और आज तक यहाँ पे कोई लौट के वापस आया भी नहीं है। ये बहुत गहरी बात बोल रहा है, है ना। Derry returns telling her mother, Derry, Derry अगले दिन आता है अपनी माँ को बता करके, नॉट टू बी वरीड, कि माता जी मैं एक ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति के पास जाता हूँ जिसके बारे में आपको टेंशन नहीं लेनी, वो मुझे बहुत अच्छी अच्छी बातें बताता है, ताना नहीं मारता, मुझे डिमोटिवेट नहीं करता, परेशान नहीं करता, प्यार से बात करता है, समझाता है, तो टेंशन मत लो, मैं उनके पास जा रहा हूँ, ठीक है। But when he reaches mister, लेकिन जब वो पहुँचता है मिस्टर लैम्स house, mister Lamb के घर में, he was dead falling from the ladder. वो पाता है कि मिस्टर लैम्ब की सीढ़ी से गिर करके मौत हो गई है, वो मर गए हैं, है ना। और डेरी, ये जो लास्ट वाली लाइन है ना, ये भी बड़ी ज़बरदस्त लाइन है। डेरी क्राइज सेइंग, डेरी को तभी रोना आता है, रोने लगता है, बच्चा है और उसको एक इमोशनल सपोर्ट मिली है किसी इंसान से। वो कहते हुए रोता है, Lamey Lamb I am back, तुमने कहा था ना कि लोग वापस नहीं आते, मैं आया हूँ, पर तुम कहाँ हो, तुम चले गए। और इसी के साथ ये कहानी पूरी हो जाती है। This is very emotional and very sentimental and motivating story and thank you very much, आपने इतना पेशेंस रखा, इस कहानी को सुना और मोटिवेट भी हुए होंगे, उम्मीद करता हूँ। इसी प्रकार से थोड़ा सा मोटिवेट मुझे, मुझे भी कर दो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.